हमने साथ ही MPPSC Assistant Professor का भी फॉर्म फिल कर दिया, तो उसका एग्जाम हम मान के चलते हैं कि MPPSC चेंज नहीं करती है और 28 जनवरी को ही अगर एग्जाम लेती है तो भी हमारे पास में कितना टाइम है, अप्रॉक्स 2 मंथ्स है नेट का एग्जाम देने के बाद में भी प्रिपरेशन हमें करने के लिए। Hello students, this is Chetan from Eduncle platform. Students, जो भी बच्चे Assistant Professor बनना चाहते हैं और उनका सपना है कि वो Assistant Professor बने, तो उसके लिए उनके पास में एक आखिरी मौका और बचा हुआ है। वो आखिरी मौका कैसे है कि वो सिर्फ एक एग्ज़ाम दे करके, एक एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करके Assistant Professor बन सकते हैं। और अभी आपने ये मौका छोड़ दिया तो आपको ये अपॉर्चुनिटी बाद में कब मिलेगी ये आपको भी नहीं पता है। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि UGC NET के जो एग्जाम फॉर्म्स निकले हुए हैं Assistant Professor और JRF के लिए, उसकी जो लास्ट डेट है वो कितनी है, 28 अक्टूबर है। ठीक है, आज ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ अक्टूबर हो चुका है, यानी आपके पास सिर्फ 2 दिन का टाइम है, यानी आप आज और कल 2 दिन के अंदर क्या कर सकते हैं, फॉर्म फिल कर सकते हैं UGC NET का। अब UGC NET का फॉर्म फिल करने का क्या फ़ायदा होगा, क्योंकि 28 को तो आप क्या फॉर्म फिल करेंगे, लेकिन आपके एग्जाम्स कब से स्टार्ट होंगे, सिक्स ऑफ दिसंबर से आपके एग्जाम से। मतलब आपके पास कुछ दिन अक्टूबर के बचे हुए हैं, पूरा नवंबर आपके पास बचा हुआ है और हम दिसंबर भी मान सकते हैं, अगर 6 तारीख को भी हमारा पेपर होता है तो ये दिसंबर तक हमारा टाइम है। ठीक है, हमें करना क्या है, इस टाइम के बीच में हमें UGC NET को प्रिपेयर करना है, क्योंकि हम UGC NET prepare करेंगे क्योंकि Assistant Professor बनने के लिए मिनिमम एलिजिबिलिटी आपका UGC NET होना ज़रूरी है। अब इसका क्या फ़ायदा होगा अगर आपने अभी तक फॉर्म फिल नहीं किया है और आप फॉर्म फिल करके भी अगर आप प्रिपरेशन करते हैं तो उसका क्या फ़ायदा आपको मिलने वाला है। देखिए, MPPSC ने भी Assistant Professor की वैकेंसी निकाली थी, जिसके बारे में मैं आपको पहले भी बता चुका हूं। लेकिन अगर जिन बच्चों को अभी तक भी पता नहीं है और जिन बच्चों ने अभी तक फॉर्म नहीं फिल नहीं किया है, उनके लिए सबसे अच्छी बात क्या है कि अभी भी लास्ट डेट नहीं निकली है। हमने अभी नेट के लिए देखा कि 28 अक्टूबर लास्ट डेट है, वैसे ही MPPSC Assistant Professor बनने की जो लास्ट फॉर्म की जो फिल करने की लास्ट डेट है वो कितनी है, 30 अक्टूबर लास्ट डेट है। मतलब आप नेट का फॉर्म फिल करके Assistant Professor का फॉर्म भी फिल कर चु-, कर सकते हो, क्योंकि RPSC ने जो वैकेंसी निकाली थी Assistant Professor की, उसकी डेट निकल चुकी है, लेकिन आपके पास में MPPSC का फॉर्म भरने की डेट यहाँ पर अवेलेबल है। ठीक है, इसके अलावा हम Exam Date की बात करें MPPSC के एग्जाम की, तो MPPSC ने Assistant Professor का जो एग्जाम होना है, जो संभावित तिथि है उन्होंने दी है, वो कब दी है, 28 जनवरी 2024 को क्या होगा, Assistant Professor का एग्जाम होना संभावित है। यानी कि ये जो डेट्स हैं वो कैसे हैं, वो संभावित डेट्स हैं।
इनमें आगे चेंज भी हो सकता है, यानी कि ये पूर्णतया संभावित है, इसमें परिवर्तन भी किया जा सकता है। तो हमारे पास हम मान के चलें कि परिवर्तन नहीं भी होता है तो भी जनवरी के अंदर हमें Assistant Professor का MPPSC का एग्जाम देना है। अब फायदा क्या हुआ, दिसंबर में हम नेट का एग्जाम देंगे तो हमारी प्रिपरेशन ऑलरेडी है। उसके बाद जनवरी में हम अगर MPPSC exam देते हैं, क्योंकि सिलेबस वाइज हम आगे बात करेंगे कि क्या सिमिलरिटीज यहाँ पे रहने वाली है। इसी के अलावा जिन कैंडिडेट्स ने RPSC Assistant Professor का फॉर्म फिल कर दिया था, उनके लिए सबसे बेस्ट अपॉर्चुनिटी क्या है, या बेस्ट बात की हम बात करें तो वो क्या है कि उनके लिए भी एग्जाम डेट्स RPSC ने अनाउंस कर दी है। हम Assistant Professor के एग्जाम की बात करें तो आपका जो पेपर थर्ड है जो जीके से रिलेटेड होता है वो 7 जनवरी 2024 को आपका उसका एग्जाम होना है। और आपका जो सब्जेक्ट है, चाहे आप किसी भी सब्जेक्ट से हो, उसका एग्जाम आपका कब होगा, फेब और मार्च के अंदर यहाँ पे एग्जाम होने वाला है। तो जिन भी स्टूडेंट्स ने अभी तक फॉर्म फिल नहीं किए हैं, प्लीज़ अगर आप Assistant Professor बनना चाहते हैं तो आपके पास में 2 दिन का समय है, लास्ट डेट कल है, लेकिन नेट के लिए आप, अ, इंतज़ार ना करें और आज ही अपना फॉर्म फिल कर दें। साथ ही आप MPPSC का Assistant Professor का फॉर्म फिल करके उसकी भी प्रिपरेशन में लग जाएं, क्योंकि आपके पास ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, दोबारा ऐसा मौका आपको कब मिलेगा आपको भी नहीं पता है। इसके अलावा हम कुछ बेसिक्स पे बात करते हैं, जैसे कि UGC NET है। अब UGC NET का एग्जाम कब होना है, सिक्स ऑफ दिसंबर से स्टार्ट है, तो हम मान के चलते हैं हमारा एग्जाम 6 दिसंबर को ही होगा, ठीक है। हमने साथ ही MPPSC Assistant Professor का भी फॉर्म फिल कर दिया, तो उसका एग्जाम हम मान के चलते हैं कि MPPSC change नहीं करती है और 28 जनवरी को ही अगर एग्जाम लेती है तो भी हमारे पास में कितना टाइम है, अप्रॉक्स 2 मंथ्स है नेट का एग्जाम देने के बाद में भी प्रिपरेशन हमें करने के लिए। हमें 2 महीने का टाइम मिल रहा है जिसमें हम हमारा नेट भी क्वालिफाई कर सकते हैं और नेट क्वालिफाई करके हम गवर्नमेंट Assistant Professor भी बन सकते हैं। उसकी सैलरीज और बेनिफिट्स के बारे में मैंने ऑलरेडी पहले वीडियो बनाया हुआ है और आपको भी इसके बारे में जानकारी होगी। इसके अलावा RPSC ने भी एग्जाम डेट अनाउंस की है, तो वो फैब में या मार्च में एग्जाम होना है, अभी डेट अनाउंस, मंथ अनाउंस हुआ है, डेट अनाउंस नहीं है, लेकिन हम मानते हैं कि फैब में ही एग्जाम होता है। तो जिन कैंडिडेट्स का नेट क्वालिफाइड नहीं है वो दिसंबर में नेट का एग्जाम देंगे तो नेट यहाँ पे क्वालिफाई हो गया, प्लस साथ में ही फैब में अगर एग्जाम होता है RPSC Assistant Professor का तो भी उसके लिए आपके पास अप्रॉक्स कितने टाइम है, अप्रॉक्स 3 मंथ्स का टाइम है आपको एग्जाम क्वालिफाई करने का, जिसमें आप प्रिपरेशन करके Assistant Professor बन सकते हैं। तो ये आपके लिए एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। अब तीनों एक सीक्वेंस है, कैसे हैं, UGC NET और RPSC Assistant Professor बात करें या MPPSC Assistant Professor की बात करें, इनमें सिमिलरिटीज की अगर हम बात करते हैं तो सिमिलरिटीज क्या हैं कि सिलेबस जो है UGC NET का जो सिलेबस है वो काफ़ी वास्ट है, यानी बहुत बड़ा सिलेबस है आपका, पीजी लेवल तक का उसमें आपका कवर हो जाता है। लेकिन उसी सेम सिलेबस से ही MPPSC का सिलेबस है, जो भी आपका सब्जेक्ट है, जीके पार्ट को अगर हम छोड़ दें, और उसी की तरह ही क्या है RPSC का सिलेबस, यानी उसमें से कुछ यूनिट्स जो है वो RPSC के सिलेबस को कवर करती है। मतलब आपने अगर UGC NET का सिलेबस अच्छे से पढ़ के UGC NET qualify कर दिया तो आपके लिए MPPSC Assistant Professor और RPSC Assistant Professor बनना आसान रहेगा, क्योंकि सिलेबस में सिमिलरिटीज हैं, कोई डिफरेंट थिंग नहीं है। आपको सिर्फ जीके पे फोकस करना है। जीके के अलावा सब्जेक्टिव पार्ट आप यहाँ अपना स्ट्रॉन्ग कर चुके होंगे और इतने टाइम से आप सब्जेक्ट, आपके सब्जेक्ट में तो आप ऑलरेडी मास्टर है, बस उसको रिकॉल करने की ज़रूरत है। और उसके लिए आपके पास क्या है, इनफ टाइम में, यानी तीन महीने हैं आपके पास में नेट क्वालिफाई करने के लिए और Assistant Professor बनने के लिए। इन तीन महीनों में आप प्रॉपर स्ट्रैटेजी के साथ, स्मार्ट स्टडी के साथ, हार्ड वर्क के साथ में आप गवर्नमेंट Assistant Professor बन सकते हैं। प्लीज़ बी सीरियस। अभी का टाइम अगर निकल गया, आगे कब वैकेंसी आएगी किसी को नहीं पता। नेट का एग्जाम तो आपको हर साल में दो बार देखने को मिलेगा, लेकिन Assistant Professor बनने के लिए आपको जो अपॉर्चुनिटी अभी मिली है, गोल्डन अपॉर्चुनिटी है, वो बार-बार नहीं मिलेगी। तो जिन भी कैंडिडेट्स ने अभी तक फॉर्म फिल नहीं किया है, अभी भी उनके पास मौका है, UGC NET का फॉर्म फिल कर दें, साथ ही वो Assistant Professor का फॉर्म फिल करके उसकी प्रिपरेशन को स्टार्ट कर दें। So thank you so much.